स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel market scientist में। और आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं, यहाँ आप देखेंगे जैसा कि आपको स्क्रीनर पे दिख रहा है, gtl infra stock के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। चूंकि आज इस स्टॉक में अराउंड सेवन परसेंट तक का तेजी पे क्लोजिंग दिखा है, जबकि स्टॉक ने टेन परसेंट तक के हाइज बनाए और अपर सर्किट में भी ट्रेड होते हुए दिखा है। तो आखिर इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, तो टेक्निकली डिस्कस करने से पहले फंडामेंटली आपको समझना बहुत जरूरी होता है। और देखेंगे तो इसका मार्केट कैप अराउंड 2000 करोड़ के आसपास का है, करंट प्राइस वन रुपीज सिक्सटी पैसा और इसका हाई देखेंगे इस ईयर का अराउंड टू रुपीज और फिफ्टी फोर पैसे के आसपास का रहा है और लो देखेंगे तो वन रुपीज फाइव पैसा। फंडामेंटली कंपनी बिल्कुल भी आ, अच्छा नहीं है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया और पहले भी कहा है। सेल्स देखेंगे तो कंसोलिडेट पिछले लगभग कई क्वार्टर से कंसोलिडेट सेल्स है, कुछ बड़े ऑर्डर आते हुए नहीं दिख रहे हैं, जिसके कारण इसके नेट प्रॉफिट भी आप देखेंगे तो वो भी कंटिन्यूअस माइनस में ही है। इस प्रकार से इस स्टॉक में अगर डेट देखें तो डेट भी काफी है, यहाँ आप देखेंगे कि जो डेट है वो भी काफी है और डेट बढ़ता ही जा रहा है। तो सारा इस स्टॉक में जो आ, एक अच्छी खबर ये है कि इसमें डीआईज की होल्डिंग अराउंड फोर्टी परसेंट है, वो भी कंटिन्यूअस डिक्रीज होते हुए दिख रही है। और साथ में ही टेक्निकली देखेंगे तो काफी अच्छा स्टॉक लग रहा है, जिसका सबसे बड़ा कारण क्या है कि इस समय आप देखेंगे तो एक ही न्यूज चल रहा है, वो फाइव जी को लेकर के, फाइव जी के ट्रेंड को लेकर के, जिसके कारण इस स्टॉक में भी देखेंगे कि एक ट्रेंड दिखा है और पिछले कुछ दिनों में देखें तो स्टॉक में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिला है। gtl infra में पिछले दिनों में देखें तो एक अच्छा रिटर्न दिखा है, यहाँ दिखाऊं तो पिछले थ्री मंथ का रिटर्न भी स्टॉक में ट्वेंटी परसेंट तक का रहा है। तो एज ऑफ now कि आपको इतना पता चल गया होगा कि फंडामेंटली काफी बेहतर नहीं है। इस स्टॉक में डेली टाइम फ्रेम में देखें तो ये जो ग्रीन लाइन दिख रहा है, ये जो लाइन दिख रहा है ये 200 डीएमए है और इस लेवल के आसपास ये ट्रेड होते हुए दिख रहा है। यहाँ एक ब्रेकआउट दिख सकता है। हमने हमेशा से आपको कहा वन रुपीज सिक्स पैसे के ऊपर का अगर जाता है वन रुपीज सिक्सटी पैसा तो एक ट्रेड कंटिन्यू देखने को मिलेगा। अगर इस स्टॉक में देखें तो ये जो पहला जो एक लेवल दिख रहा है, यहाँ आप देखेंगे अराउंड थ्री रुपीज के आसपास तक का, इस लेवल को ये स्टॉक कंप्लीट करते हुए दिखने वाला है। यहाँ आप देखेंगे तो इस लेवल को ये स्टॉक कंप्लीट करते हुए दिखने वाला है। और इस बीच में ये जो जोन रहा है, यहाँ आप देखेंगे ये एक एकुमुलेशन जोन रहा है। इसके ऊपर का क्लोजिंग इस स्टॉक में वन साइडेड अप ट्रेंड, पहला जो लेवल है वो आपको देखने को मिलेगा अराउंड ढाई रुपीज के आसपास का, और उसके बाद का जो लेवल आप ऑटोमेटिकली देखेंगे उसके नेक्स्ट लेवल जो इस स्टॉक में देखने को मिलेगा वो अराउंड फोर रुपीज तक का लेवल यहाँ देखने को मिल, यहाँ ये पूरा फॉर्मेशन देखेंगे तो अराउंड फोर रुपीज तक के लेवल आपको देखने को यहाँ से मिलने वाला है।
हालांकि इस लेवल को दिखने के लिए सबसे पहला देखेंगे तो डबल बॉटम यहाँ पे कंफर्मेशन चाहिए। तो पहला जो टारगेट है ये मैं आपको दिखाऊं कि जो टारगेट पहला है वो टू रुपीज फिफ्टी पैसा और दूसरा टारगेट जो है फोर रुपीज प्लस का टारगेट आपको देखने को, फोर रुपीज प्लस तक का टारगेट देखने को मिलने वाला है। इस समय देखें तो फोर रुपीज का जो टारगेट इस स्टॉक में निकल के आता है, यहाँ आप देखेंगे कि जो फोर रुपीज का टारगेट निकल के आता है, यहाँ से प्राइस वाइज देखेंगे तो अराउंड ये वन फिफ्टी तक के लेवल्स निकल के आते हैं। और अगर इस स्टॉक के लॉन्गर प्रोस्पेक्टिव से देखें, इसको अगर वीकली करते हैं और लॉन्गर प्रोस्पेक्टिव से देखें तो मैक्सिमम जो टारगेट है इस स्टॉक में एट रुपीज तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं। अगर बहुत बेहतर स्टॉक करता है तो ये टारगेट दिख सकता है। यहाँ आप देखेंगे एट रुपीज तक के टारगेट दिख सकते हैं, जो यहाँ से देखें तो अराउंड फोर हंड्रेड परसेंट तक का रिटर्न होता है। तो मेरा पर्सनली मानना है कि इस स्टॉक में लॉन्ग किया जा सकता है। यहाँ देखेंगे अगर इस प्राइस पर से भी आप लॉन्ग करते हैं तो जो आपका टारगेट होना चाहिए अराउंड फोर हंड्रेड परसेंट तक का। और इस स्टॉक में अगर स्टॉप लॉस देखें तो अराउंड वन रुपीज के आसपास के स्टॉप लॉस को लेंगे और रिस्क रिवार्ड आप देखें तो काफी फेवरेबल है। यहाँ अराउंड मैं आपको दिखाऊं तो फोर्टी परसेंट तक के अगर आप रिस्क को लेते हैं, फोर्टी परसेंट तक के रिस्क को लेते हैं तो रिटर्न अराउंड आप फोर हंड्रेड परसेंट तक के रिटर्न ले सकते हैं। और जो पेनी स्टॉक होता है उसकी यही रिस्क रिवार्ड रेशियो रहती है। अभी भी देखेंगे तो रिस्क रिवार्ड रेशियो काफी फेवरेबल है और अराउंड देखेंगे थर्टी परसेंट के रिस्क को लेकर के फोर हंड्रेड परसेंट तक का रिटर्न कमाया जाता है, यानी वन is to ten का रिस्क रिवार्ड रेशियो है। और ये फाइव जी को लेकर के सारा बेट है और आपका जो रिस्क एप्टेटाइट है उसके हिसाब से ही निवेश करें। I hope आप बेहतर तरीके से समझ पाए हैं। ये राउंडिंग पैटर्न अगर आप नहीं समझते हैं तो इस समय जो रिसेंट ये पैटर्न दिखा है देखेंगे तो रिलायंस पावर में हमने सेम पैटर्न देखा है। यहाँ आप देखेंगे रिलायंस पावर के स्टॉक में, पहले तो मैं आपको इसको शॉर्ट टर्म में दिखाऊं, सारे इसके जो चार्ट्स हैं उसको हटाएं। यहाँ आप देखेंगे कि किस प्रकार से जो स्टॉक में पैटर्न देखा, पहला पैटर्न देखेंगे कि पहला जो लोअर लेवल या फिर शॉर्ट टर्म ट्रेडर होते हैं उनके लिए पहला टारगेट जो लोअर लेवल होता है, ये मैं आपको दिखाऊं कि ये जो जोन रहा था ये डिमांड जोन और कंसोलिडेशन जोन रहा था। और इसके बाद का जो पहला टारगेट दिखता है वो आप देखेंगे कि पहला टारगेट यहाँ से ये होता है और जब इस लाइन को ब्रेकआउट देता है तो नेक्स्ट टारगेट जो नेक्स्ट हाई है वो टारगेट होता है। और इसी प्रकार से देखेंगे कि काफी कंसोलिडेशन के बाद यहाँ ब्रेकआउट दिखा और इसके बाद लॉन्गर टारगेट आप देखेंगे तो आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। यहाँ आप देखें जिस प्रकार से इस स्टॉक में एक ह्यूज कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट दिखा, तो यहाँ जो टारगेट निकल के आएगा, यहाँ आप इजीली देखें कि ये टारगेट निकल के अराउंड थर्टी रुपीज तक का टारगेट निकल के आएगा और ये श्योरली इस लेवल को टच करेगा। आप इस चीज को नोटबुक में लिख लेना। यहाँ आप देखोगे कि मल्टीपल कंसोलिडेशन रहा, यहाँ छोटा छोटा हमने मल्टीपल अटेम्प्ट देखा, राउंडिंग पैटर्न का एक अटेम्प्ट आते हुए दिखा, लेकिन वो अटेम्प्ट सक्सेस नहीं रहा। यहाँ आप देखेंगे और काफी ह्यूज कंसोलिडेशन के बाद यहाँ एक छोटा छोटा देखेंगे तो काफी पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। ये ह्यूज कंसोलिडेशन के बाद हमने देखा यहाँ छोटे छोटे काफी पैटर्न बनते हुए दिखे और इस लेवल पे अराउंड अराउंड ब्रेकआउट दिखा, ये जो लेवल रहा था। और इसके बाद देखेंगे कि ट्रेंड काफी विजिबल है, सेम पैटर्न आपको gtl infra में दिखने वाला है। I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में अपना।